हेलो दोस्तों, Figure of Speech के अंतर्गत आज हमारा लास्ट टॉपिक है जो है onomatopoeia, जिसे हम हिंदी में ध्वनि सूचक अलंकार बोलते हैं। ये टॉपिक बहुत ही आसान है, इसकी डेफिनेशन और इसका एग्जाम्पल ही समझना बहुत ही आसान है, बस आपको थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें जानेंगे कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे। इसकी डेफिनेशन बहुत ही आसान है। इसकी डेफिनेशन है, in this figure of speech the sound suggested the sense of meaning. देखिए इस अलंकार में क्या होता है, हम किसी शब्द की आवाज़ से उसका अर्थ पहचानते हैं, यानी कि हम जब किसी शब्द की आवाज़ को सुनते हैं तो उसकी हम पहचान होते हैं कि ये आवाज़ किसकी है। देखिए मैं अभी आपको इसका एग्जाम्पल बताऊंगा, इसके एग्जाम्पल के साथ आपको ये डाउट पूरा क्लियर हो जाएगा। हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल ये है कि the cat's mew. The cat's mew, cats means क्या होती है, बिल्ली। म्यू, म्यू उसकी आवाज़ है। जब बिल्ली बोलेगी तो उसके आवाज़ से हम पहचान जाएंगे कि ये बिल्ली की आवाज़ है। बिल्ली की आवाज़ कैसी होती है, म्याऊं। बिल्ली कैसी बोलती है, म्याऊं। यानी कि जब हम उसकी आवाज़ को सुनेंगे, चाहे हम उसे देखें या ना देखें, जब उसकी हम आवाज़ को सुनेंगे कि म्याऊं की आवाज़ आ रही है तो हमें तुरंत ही पता लग जाएगा कि ये बिल्ली की आवाज़ है। इस तरह ये ध्वनि सूचक अलंकार या onomatopoeia है। हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल ये है कि बीस हम, देखिए बी मीन्स क्या होता है, मधुमक्खी होती है। यहाँ पर बीस, यहाँ पर हो जाएगा मधुमक्खियाँ। हम मान, हम मीन्स होता है भिनभिनाना, यानी मधुमक्खियाँ भिनभिनाती हैं। जब मधुमक्खियों की भिनभिनाने की आवाज़ सुनेंगे तभी हमें यह ज्ञात होगा कि मधुमक्खियाँ भिनभिना रही हैं, चाहे हम उसे देखें या न देखें। हम अपने घर में बैठे हों और मधुमक्खियाँ भिनभिनाते हुए जा रही हों तो हमें तुरंत पता लग जाएगा कि मधुमक्खियाँ भिनभिना रही हैं। इससे हमें यह ज्ञात होता है कि ये ध्वनि सूचक अलंकार या onomatopoeia है। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको onomatopoeia की डेफिनेशन एंड इसका एग्जांपल अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि इस, इसमें कुछ ना समझ में आया, अभी भी इसमें आपको कुछ डाउट हो तो प्लीज़ आप लोग नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।